नमस्कार दोस्तों मैं सब्सक्राइब आप देख रहे हैं रन पर लाइब यीटूब चनल पर राया मत्वरा यानी नए बंद्रावन की न्यूज अपटेट दोस्तों राया के पास जो नया ब्रंदावन यमना विकास प्राधिकरण बसाने जा रही है उसकी कई वीडियो हमार तरसक इसकी गहनता से पड़ताल देखना चाहते थे तो दोस्तों आज मा को राया मत्वरा यानी नए ब्रंदावन की गहन पूरी पड़ताल दिखा रहे हैं क्या है इस नए ब्रंदावन का रूप सरूप क्या है इसका ठाका यमना विकास प्राधिकरण ने क्या इसका प्ल ब्रंदावन यानि Heritage Corridor Center की DPR तयार हो रही है अमेरिकन कंपनी CBRE इसकी DPR तयार कर रही है दो महिने में DPR बनकर तयार हो जाएगी इसके बाद यमना विकास प्रादिकन राया मतुरा अर्वन सेंटर और नए ब्रंदावन को बसाने के लिए कंपनी की तलास करेगी राया मतुरा अर्वन सेंटर यमना विकास प्रादिकन का माश्टर प्लान दो हजार इकत्तीस है जो PPP मॉडल पर तयार होगा राया अर्वन सेंटर में अत्यादुनिक सहर दोग परेटंग जोन और यमना के घाट, आस्रम, म्यूजियम, प्राचीन, वन, ट्रांस्पोर्ट, सिटी, परेटन और वाटर बोडी नए ब्रंदावन में विक्सित की जाएगी नए ब्रंदावन में यमना के घाट बनों के अलावा महवारत काल से जुड़ी घटनाओ और भगवान क्रश्निक से जीवन से सम्मंदित जाकियों को प्रस्तुत किया जाएगा। और उद्धोग केंद्र विक्सित किया जाए राया मत्रा यानि नया ब्रंदावन यमना एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ होगा क्या होगी इसकी लोकेशन आईए यह भी जाने यमना एक्सप्रेसवे के जीरो पॉइंट से मत्रा की दूरी 126 किलो मीटर आगरा की दूरी 185 क अलिगड की दूरी 100 किलो मीटर और जेवर की दूरी 38 किलो मीटर है वहीं 0 पॉइंट से राया कट की दूरी 99 किलो मीटर आगरा की दूरी 69 किलो मीटर है मतुरा जाने के लिए यमुना एक्सप्रेसवे पर ब्रंदावन कट और राया कट पर उतरना पड़ता है राया कट से मथुरा की दूरी लगभग 10 से 12 किलोमीटर है यमना एक्सप्रेस बे के सहारे 20 किलोमीटर की चुडाई में और लगभग 40 किलोमीटर की लंबाई में राया मथुरा अरबन सेंटर यानि नए ब्रंदावन का खाका होगा लगभग 42 गाउं की जमीन राया मतुरा अरवन सेंटर और नए ब्रंदावन सहर के लिए अदग्रेत की जा सकती है राया की तरफ का छित्रपल ज़्यादा है, ब्रंदावन से लेकर राया कट तक होता हुआ मत्वरा के बलदेव कस्वे के समीब तक होगा राया मत्वरा अर्वन सेंटर रिवर फ्रंट यमना नदी के समीब होगा मत्वरा की माट और महवन तैसील छेत्र की जमीन परिस्थापित होगा आगे हात्रस की सीमा तक पहुँचेगा राया कस्वे से लेकर के माट और दाउजी तक एरिया होगा राया मत्वरा अर्वन सेंटर का अब आईए हम आपको दिखाते हैं राया अर्वन सेंटर का मानिचित्र कौनसा गाउँ सबसे पहले पढ़ेगा कौनसा बाद में किस तरह से होगी लोकेशन पूरे राया मत्वरा अर्वन सेंटर की और नए ब्रंदावन सेहर की ध्यान से पूरा वीडियो देखें साथी यह हैं यमुना एक्सप्रेस वे का मानिचित्र है यमुना एक्सप्रेस वे आप देख सकते हैं काली मोटी लाइन ह यमुना एक्सप्रेस वे के साहरे दोनों तरफ राया अर्वन सेंटर और नए ब्रंदावन का यह है मानिचित्र आप देख रहे हैं राया कट से पहले जब जीरो पॉइंट से चलते हैं आगरा की ओर तो ब्रंदावन कट है और ब्रंदावन कट से भी पहले मथुरा टोल पिलाजा है जो माट तैसील के छित्र में है इसी माट तैसील के छित्र से राया मथुरा अर्वन सेंटर की सीमा सुरू होती है यमनेक्स प्रस्वेक के सहारे यह आप जो लैन देख रहे हैं बैंगनी जो लैन के बीच का एरिया है यह राया मथुरा अर्वन सेंटर का एरिया है और ब्रंदावन और माट तैसील की सीमा से यह सुरू होता है राया अर्वन सेंटर का छेत्र बल्देव की ओर से हतोरा और नहरौली जुनारदार गाउं से सुरू होता है और राया मत्वरा की ओर जो गाउं इसके अंतरगत आते हैं वह है पानी गाउं खादर और पानी गाउं बांगर का इलाका है जहां तक यह है छेत्र राया अर्वन सेंटर का जाता है बल्देव की सीमा तक का छेत्र चिन्नित है एक तरफ एक तरफ राया छेत्र की सीमा चिन्नित है ब्रंदावन माट राया मत्वरा बल्देव महावन तक का छेत्र इद चिन्नित छेत्र है यह राया मत्वरा अर्वन सेंटर का हात रस तक इसकी सीमा जाती है इसके अंतरगत लगभग 40 किलो मीटर की लंबाई का छेतर है और 20 किलो मीटर की चोड़ाई का 0.88 किलो मीटर से यह है चिन्नित छेतर लगभग दूरी बता रहे हैं हम आपको बिल्कुल एक्जेक्ट नहीं है से इसकी सिमा शुरू होती है 88 किलो मीटर से और 128 किलो मीटर तक यह है छेतर है राया अर्बन सेंटर का इसके अंतरगत जो गाओं आ रहे हैं उनमें दिवाना, सिहोरा, हयातपूर, अल्लेपूर, खेरिया, इसलामपूर, जकरियापूर, मनोहरपूर, महाबन, बांगर, देहात, इब्राहिमपूर, किष्नीपूर, जगधनपूर, छनौली, अमीरपूर, नरहुली, जुनारदार, हतौरा, पानीगाओं, बांगर, पानीगा सूर्जा, मलह, एहरू, लधोरा, भंसारा, पडरारी, बिरहना, खिरारी, टॉली, बहराउंदपूर, जगातरा, भुजुआ, नगला तुलसी, नगला हरी, नगला धोनुआ, नगला थना, गुलसनाबाद और मोहनपूर, लगभग यह 42 गाउं है इन में से दो-चार गाउं के नाम तो छितर के लोगों को भी पता नहीं है, क्योंकि कुछ आबाद गाउं है, ज्यादा तर आबाद गाउं की सभी को जानकारी है, दो-चार गाउं, गैर आबाद गाउं है, तो वह जो मातर कागजों में हैं, उनकी जानकारी लोगों को नहीं है लगभग 42 गाओं की जमीन का जो छित्रफल है वह है चिन्नित है राया मतुरा अर्वन सेंटर के लिए यहाँ माने चत्र देख रहे हैं एक्सप्रेस वे की लाइन है काली बीच में मोटी और उसके बराबर बैंगनी रंग से यह गूमती हुई जो लाइन हम आपको दिखा चुके हैं पहले हमने इसको लाल गेरे में बंद किया था यह है राया अर्वन सेंटर की का छित्रफल है चिन्नित छित्रफल है यह अभी प्रस्तावित चिन्नित छित्र है इसमें तबदीली भी हो सकती है रन फर लाइफ यूटूब चनल बिल्कुल सटीक गाओं छित्रफल और आंकड़े की पुष्टी नहीं करता फिर भी यह प्रस्तावित लोकेशन है जो लाल घेरे के अंतरगत आ रही है आप एक बार पून है देख सकते हैं तो दोस्तों ये थी राया मत्रा यानि नए बेंदावन की गहनता से पड़ताल इससे पहले हम आपको टपल वाजना अर्वन सेंटर की पड़ताल दिखा चुके हैं लगातार हम आपको यम्रा विकास प्रादी करने जेवरेल कोट फिल्म जिटी और टपल वाजना राया मत् पर शती शर्माजा प्रवादी के साथ नमस्कार राया